आ, सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल सक्सेस फर्स्ट में स्वागत है। और अभी हमने दर्पण से और लेंस से जुड़ी हुई सभी सभी थ्योरीज पढ़ ली हैं। और थ्योरीज के बाद जो नंबर रहता है वो रहता है आंकिक प्रश्नों का। बोर्ड क्लास में जो दसवीं के विद्यार्थी हैं, कक्षा दसवीं, क्लास टेंथ, उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। ये जो वीडियो है वो कक्षा दसवीं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट रहने वाला है? क्योंकि लेंस व दर्पण से संबंधित आंकिक प्रश्न बोर्ड में बहुत बार पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। तो हम पहला सवाल जो है वो अवतल लेंस से लेने वाले हैं और अवतल लेंस से किस प्रकार का क्वेश्चन बन रहा है वो यहाँ से आप देख सकते हो कि एक अवतल लेंस के सम्मुख रखे बिंब का प्रतिबिंब, जो चीज़ें यहाँ से प्रश्न कह रहा है उस प्रश्न में जो भी चीज़ें बोली जा रही हैं उसको आप यहाँ से लिख सकते हो आसानी से। सबसे पहली चीज़ क्या बोली जा रही है कि एक अवतल लेंस के सम्मुख यानी सामने, यानी कि मैंने इसको एक माना अवतल लेंस, ये एक अवतल लेंस है, ध्यान से देखिएगा, और इस अवतल लेंस का मैंने ये बना दिया मुख्य अक्ष। हम सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से समझने वाले हैं। ये हमने अवतल लेंस लिया, अवतल लेंस के सम्मुख, सम्मुख का मतलब है सामने, बिंब का प्रतिबिंब, सम्मुख रखे बिंब का प्रतिबिंब 10 सेंटीमीटर पर बनता है। और हम ये जानते हैं कि अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब है वो हमेशा लेंस के सामने बनता है, यानी कि जो आपका बनेगा वो बनेगा 10 सेंटीमीटर पर। यहाँ पे ये जो डिस्टेंस बताई जा रही है वो बताई जा रही है यहाँ से 10 सेंटीमीटर। सेकंड चीज यहाँ से नोट करिए कि यदि अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर हो, फोकस दूरी का मतलब F1 की बात कर रहा है, F1 यानी कि F1 से प्रकाशिक केंद्र O के बीच की दूरी जो है वो यहां से बताई जा रही है 15 सेंटीमीटर। ये हो गई, यानी कि प्रतिबिंब बन रहा है 10 सेंटीमीटर की दूरी पे, और फोकस जो दूरी है या फोकस दूरी को हमने कितना कह दिया 15 सेंटीमीटर। एक इंपॉर्टेंट चीज आप नोट करिएगा कि फोकस दूरी अवतल लेंस के लिए दर्पण के जहां पे बिंब, लेंस के सामने जहां पे बिंब रखा होता वहीं पे होती है, और उत्तल लेंस के लिए इस तरफ होती है, यानी कि फोकस दूरी धनात्मक होती है। अवतल लेंस के लिए फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। तो यहां से ले लीजिए, सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं, प्रतिबिंब बनता है, मतलब v ले रहे हैं। प्रतिबिंब की दूरी को सामान्यतः v से व्यक्त करते हैं। तो प्रतिबिंब की दूरी यहां से निकल के आई v, कितना दिया गया वी? 10 सेंटीमीटर। अब 10 सेंटीमीटर प्लस का है कि माइनस का है? अगर मैं कार्तीय चिन्ह परिपाटी लूं इस प्रकार से, तो कार्तीय चिन्ह परिपाटी में इधर वाली सारी की सारी दूरियां नेगेटिव, इधर की सारी की सारी दूरियां पॉजिटिव, ऊंचाई या ऊपर वाली सारी की सारी पॉजिटिव और ऊंचाई या नीचे वाली सारी की सारी नेगेटिव। तो ये वाली दूरियां दर्पण के इस तरफ है, लेंस के इस तरफ है, ये लेंस है तो लेंस के इस तरफ ये दूरी होगी नेगेटिव, यानी कि माइनस के 10 सेंटीमीटर। सेकंड हमको दिया गया फोकस दूरी। फोकस दूरी को व्यक्त करते हैं स्मॉल एफ से, फोकस दूरी को स्मॉल एफ से व्यक्त करते हैं और ये दी गई है 15 सेंटीमीटर। ये भी अवतल लेंस के लिए इस तरफ होती है, इसका मतलब ये भी माइनस में होगी, तो माइनस के 15 सेंटीमीटर। हमको ज्ञात क्या करना है? बिंब की दूरी ज्ञात करना है। सीधी सी बात है, हमें बिंब की दूरी पूछी है, मतलब u जो है वो हमको ज्ञात करना है। प्रश्न समझ में आ गया होगा आपको आसानी से। आपने फोकस दूरी, आपने प्रतिबिंब की दूरी को नोट कर लिया होगा कि किस प्रकार से माइनस होता है। इसके बाद दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इसके बाद जो है वो अपने को निकालनी है बिंब की दूरी। फॉर्मूला क्या होता है लेंस के लिए? फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. ये सामान्य लेंस के लिए फॉर्मूला होता है। फोकस दूरी, प्रतिबिंब की दूरी व बिंब की दूरी के मध्य इसे संबंध भी कहा जा सकता है। अपने को निकालना क्या है? वन अपॉन यू निकालना है। तो वन अपॉन यू बराबर क्या हो जाएगा? वन अपॉन यू को इधर भेजा बाहर, माइनस में था प्लस में हो गया। वन अपॉन we exit is उसी जगह पे पड़ा हुआ है और वन अपॉन एफ को अंदर भेजोगे तो प्लस वाला माइनस में हो जाएगा। तो इस प्रकार की सूत्र प्राप्त हो गया अपने को एक और। इसमें आपको मान रखने हैं और उत्तर प्राप्त करना है। कैसे करोगे? वन अपॉन यू बराबर वन अपॉन वी का मान दिया गया माइनस दस सेंटीमीटर, चिन्ह बीच में आ गया माइनस का, वन अपॉन एफ कितना हो गया माइनस के पंद्रह सेंटीमीटर। जब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो इसका आगे इस प्रकार से सॉल्यूशन होगा कि माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो इस प्रकार से होगा वन अपॉन माइनस का दस minus minus plus one upon fifteen. पंद्रह और दस का जब एलसीएम लिया जाता है तो यहाँ से आपके निकल के आ जाएगा वन अपॉन यू बराबर दस और पंद्रह का एलसीएम होता है तीस, तीस एलसीएम आ गया। जब तीस में दस का भाग दिया जाएगा तो तीन बार जाएगा, तीन अंक आएगा माइनस का, और माइनस के तीन का जब एक से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस तीन रहता है। तो यहाँ से आ गया माइनस का तीन, पंद्रह का भाग तीस में जाएगा दो बार और दो का एक से मल्टीप्लाई दो ही होता है, तो इसमें प्लस का आ जाएगा दो। तो यहाँ से आ गया माइनस तीन में से अगर दो जोड़ा जाता है तो हमको पता है कि माइनस का एक आएगा, तो इस प्रकार से ये माइनस का एक हो गया और ये हो गया तीस। ये आ गया वन अपॉन यू का मान, वन अपॉन यू बराबर आ गया माइनस वन अपॉन थर्टी।
अगर u यहाँ से निकालना है तो कुछ नहीं करना है, अंकों को ऊपर नीचे कर दो और यहाँ से अपने को प्राप्त हो गया माइनस के तीस सेंटीमीटर और यही हमारा आंसर रहेगा। तो हमारा आंसर आ गया u यानी कि बिंब की दूरी माइनस के तीस सेंटीमीटर। अगर हमें यहाँ पे आवर्धनता भी पूछी होती, प्रश्न में हालांकि नहीं पूछी है, बाई चांस अगर एग्जाम में आ जाए कि आवर्धनता भी कैलकुलेट कीजिए, तो आवर्धनता का सूत्र बिल्कुल आसान, m बराबर h डैश अपॉन h बराबर v अपॉन u। ये सामान्यतः लेंस के लिए आवर्धनता का सूत्र है। इसके उल्टा दर्पण के लिए क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, m बराबर h डैश अपॉन h बराबर माइनस v अपॉन u। ये जो है ये आवर्धनता दर्पण के लिए, ये आवर्धनता लेंस के लिए। क्लियर हो गया है। इसके आगे हम चलते हैं, m बराबर h डैश अपॉन h बराबर v, v हमको दिया गया है प्रश्न में 10, माइनस के कि प्लस के, यस माइनस के, यानी कि यहां से आ गया माइनस के 10 सेंटीमीटर। U, U हमने कैलकुलेट करा है अभी माइनस के, यस 30 सेंटीमीटर। माइनस दोस्तों ये बता रहा है कि बिंब, प्रतिबिंब, फोकस ये सभी लेंस के बाईं तरफ होंगे, लेंस के बाईं तरफ होंगे। बस इतना क्लियर रखना है, क्योंकि चिन्हों में गड़बड़ हो गई तो फिर हमारा जो है रिजल्ट वो सही नहीं मिलेगा। तो यहां पे माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस, और इस सेंटीमीटर से सेंटीमीटर को काटूंगा तो राशि जो मात्रक है वो नहीं होगा, यानी इसलिए आवर्धनता का कोई मात्रक नहीं होता। यहां से रिजल्ट निकल के आएगा माइनस और माइनस प्लस, यानी कि प्लस का 10 बटे प्लस का 30, 10 का 30 में भाग गया तो एक बटे तीन। हैं कि m बराबर h डैश अपॉन h बराबर वन अपॉन थ्री। बिंब कितना बड़ा है प्रतिबिंब से, तो 3 गुना बड़ा है। प्रतिबिंब कितना छोटा बन रहा है बिंब से, तो 3 गुना छोटा बन रहा है। ये हमारा इसमें रिजल्ट या आंसर रहेगा। इसके बाद हम एक और क्वेश्चन लेते हैं उत्तल लेंस का। यहां पर उत्तल लेंस में क्या प्रश्न है, पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, फिर यहां से हम कई प्रकार के रिजल्ट निकालेंगे। तो प्रश्न कह रहा है कि एक बिंब उत्तल लेंस से 10 सेंटीमीटर दूर पर रखा है। सबसे पहले हम बनाएंगे यहां पे उत्तल लेंस इस प्रकार से। उत्तल लेंस की प्रकृति क्या होती है, किनारों पे पतला होता है, बीच में से मोटा होता है, ये प्रकृति होती है उत्तल लेंस की। तो यहां पर प्रश्न कह रहा है कि बिंब को रखा गया है 10 सेंटीमीटर की दूरी पर और यदि लेंस की फोकस दूरी 40 सेंटीमीटर हो, इसका मतलब यह हुआ कि बिंब को प्रकाशिक केंद्र वो एफ वन के बीच में रखा गया है। सीधी सी बात है, स्पष्ट हो गया यहां से। चलिए यहां से मैं एक रेखा खींच देता हूं।
कार्तीय चिन्ह परिपाटी भी साथ साथ में आपको ध्यान में होनी चाहिए ताकि हमारा चिन्हों में कोई गड़बड़ ना हो। ये माइनस, ये प्लस, ये प्लस और नीचे वाले माइनस। मैंने एक प्रश्न आपको पहले समझाया था कि अवतल लेंस जो होगा उसकी फोकस दूरी होती है F1, उत्तल लेंस जो होता है उसकी फोकस दूरी होती है F2, यानी कि अवतल लेंस की फोकस दूरी होगी नेगेटिव, उत्तल लेंस की फोकस फोकस दूरी होगी पॉजिटिव। ये चीज यहाँ से अगर क्लियर है तो ये प्रश्न आप चुटकियों में कर सकते हो। तो चलिए यहाँ से हम कुछ चीजें नोट करते हैं वापस से कि बिंब की उत्तल लेंस से दूरी जो है वो 10 सेंटीमीटर, यानी कि कोई बिंब रखा गया इस जगह पे। मान लीजिए इसका ये बिंदु C1 है, ये बिंदु इसका F1 है, इस प्रकार से ये बिंदु F1 हो गया और ये जो बिंदु है ये हो गया C1। इस बिंदु को यहाँ से अपन ने कह दिया F2 और इसको आगे हमने कह दिया इसको C2। एक नॉर्मली जानकारी हमने जो यहाँ से इस प्रश्न के बारे में जुटा ली। F2 यानी कि यहाँ पर जो फोकस दूरी दी गई है वो फोकस दूरी यहाँ से दी गई है चालीस सेंटीमीटर, और हम ये जानते हैं कि जो उत्तल लेंस होता है उसकी फोकस दूरी दाईं तरफ होती है, दर्पण के दाईं तरफ होती है। चलिए इसके आगे हम इसके मान रख देते हैं कि प्रश्न में हमके क्या दिया गया है। प्रश्न में एक तो दिया गया हमको u, u का मतलब होता है बिंब दूरी। बिंब दूरी जो है वो हमें दी गई है, u दिया गया है। कितना दिया गया है? 10 सेंटीमीटर। और बिंब चाहे वो अवतल लेंस हो, चाहे उत्तल दर्पण हो, चाहे अवतल दर्पण हो या फिर उत्तल लेंस हो, किसी भी लेंस या किसी भी दर्पण के लिए आपकी बिंब की दूरी हमेशा नेगेटिव रखती है। क्योंकि मान लीजिए यहाँ पे कोई चीज़ रखी गई है, मतलब दर्पण या लेंस रखा गया है, तो बिंब तो हमेशा इस तरफ रखा जाएगा, तो उसकी दूरी हमेशा हम नेगेटिव में लेते हैं। तो चलिए u नेगेटिव होगा, कितना नेगेटिव है? माइनस का 10 सेंटीमीटर। ये पहली जानकारी हमने यहाँ से जुटा ली। सेकंड है लेंस की फोकस दूरी, और फोकस दूरी इसके लिए हमेशा इस प्रकार से होगी। ऐसी क्यों होती है? क्योंकि यहाँ से किरणें आई, ये किरणों को अभिसारित करता है, किरणों को अभिसारित करता है, इसलिए इसकी जो फोकस बिंदु होता है पीछे होता है और फोकस दूरी भी हम पीछे की ओर ही कैलकुलेट करते हैं, तो हो गई पॉजिटिव। तो चलिए यहाँ से दूसरा लिखते हैं फोकस दूरी। फोकस दूरी व्यक्त करते हैं स्मॉल एफ से, और स्मॉल एफ यहाँ पे अपना आ गया 40 सेंटीमीटर, और ये 40 किसका होगा? प्लस का, तो प्लस 40 सेंटीमीटर। ज्ञात क्या करना है दोस्तों? प्रतिबिंब की स्थिति वो स्वरूप ज्ञात करना है। तो ध्यान वापस यहाँ से यहाँ ले आइए, प्रतिबिंब की स्थिति व स्वरूप ज्ञात करना है, तो यहाँ से आपको ज्ञात करना होगा प्रतिबिंब की दूरी, यानी कि प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात करने के लिए आपको फॉर्मूला काम में लेना होगा, v आपको ज्ञात करना है, जो v है वो आपको ज्ञात करना है। और किसके लिए ज्ञात करना है, लेंस है, और लेंस के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. तो चलिए यहाँ से फॉर्मूला लिख लीजिए सबसे पहले कि वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. इसके बाद अपने को ज्ञात वन अपॉन वी करना है, तो वन अपॉन वी को बाहर ले आइए और यहाँ पे वन अपॉन एफ इधर चला जाएगा, और या फिर वन अपॉन वी को यहीं रहने दीजिए, वन अपॉन एफ और बाहर आएगा तो वन अपॉन यू, इस प्रकार से वन अपॉन वी को वहीं रहने दिया, एफ वन अपॉन एफ था और माइनस वाले को इधर पक्षांतरित किया तो प्लस में हो गया। तो ये हमको यहाँ से फॉर्मूला प्राप्त हो गया और इस फॉर्मूले में हमको रखना है मान। तो चलिए मान रख दीजिए, मान यहाँ से आ जाएगा वन अपॉन वी बराबर वन अपॉन एफ हमें दिया गया है प्लस चालीस सेंटीमीटर प्लस वन अपॉन यहाँ से दिया गया माइनस का दस सेंटीमीटर यू. चलिए चालीस व दस का हम निकालते हैं एलसीएम, और जब इनका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम प्राप्त होगा चालीस, तो चालीस एलसीएम प्राप्त हो गया। चालीस का भाग चालीस में एक बार ही जाएगा और एक का गुणा एक से तो एक ही होता है, यानी कि यहाँ से आ गया एक, यहाँ से बीच में चिन्ह लगेगा प्लस का। माइनस दस का भाग चालीस में माइनस चार बार, और माइनस चार का एक से मल्टीप्लाई माइनस चार, और माइनस चार और प्लस चार कितने हो जाएंगे माइनस के चार। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माइनस के चार, इसको आगे सॉल्यूशन करेंगे तो one minus four upon forty. इसको आगे और सॉल्यूशन इसका और करेंगे तो यहाँ से जब एक में से माइनस चार घटाओगे तो उत्तर आएगा माइनस के तीन, माइनस के तीन अपॉन फोर्टी। तो यहाँ से अपना जो v है वन अपॉन वी बराबर माइनस थ्री अपॉन फोर्टी, तो यहाँ से v निकल के आएगा फोर्टी अपॉन थ्री माइनस के, v बराबर माइनस फोर्टी अपॉन थ्री। इसका आगे सॉल्यूशन करते हैं, यानी कि तेरह सही एक बटे तीन, ये आ गई दूरी अपने पास सेंटीमीटर, जिसको हम तेरह पॉइंट थ्री थ्री भी कह सकते हैं, यानी या thirteen point three three centimetre. तो ये हमारे पास रिजल्ट निकल के आ गया किसका, प्रतिबिंब का। तो प्रतिबिंब की अब स्थिति नोट करते हैं, तो स्थिति यहां कहीं होगी, भाई ये चीज यहां बन रही है, आभासी बन रहा है, मतलब इसी तरफ बनेगा, माइनस भी आ रहा है ना इसके पीछे, माइनस भी आ रहा है, और माइनस आएगा तो हम जानते हैं कि जो बिंब प्रतिबिंब है वो इधर की साइड बनेगा।
इसके बाद हम आवर्धनता भी ज्ञात कर सकते हैं। आवर्धनता m बराबर जो आपका लेंस है, लेंस के लिए आवर्धनता होती है m बराबर h डैश अपॉन एच बराबर v अपॉन यू. ये आवर्धनता हमारी होती है किसी भी लेंस के लिए। मान रखना है, कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। V का मान रख दीजिए तेरह पॉइंट तीन तीन माइनस के है। U का मान रख दीजिए, u यहाँ पे माइनस का दस सेंटीमीटर है, माइनस के तेरह पॉइंट तीन तीन और माइनस के दस सेंटीमीटर, माइनस से माइनस प्लस हो जाएगा। और यहाँ पे हमको मिली, वो मिली पॉजिटिव की, यानी कि plus one point three three. जब कभी भी m पॉजिटिव प्राप्त हो, जब कभी भी m या आवर्धनता धनात्मक प्राप्त हो, तो हम कहेंगे कि प्रतिबिंब आभासी होगा, सीधा होगा। प्रतिबिंब आभासी होगा या सीधा होगा। तो ये प्रश्न हमने यहां से क्लियर कर लिया उत्तल लेंस के लिए। इसके आगे हम प्रश्नों को लेने वाले हैं और सीरीज के अंदर, लेकिन इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। लगातार मेरे साथ बढ़ने के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।